हेलो टीचर्स, क्रिएटर्स, अगर आप भी digital board लेना चाहते हैं या ले चुके हैं तो ये छह बड़ी गलतियां बिल्कुल मत करना, वरना आपका पैनल, आपका स्टूडियो, आपकी वीडियो क्वालिटी सब कुछ खराब हो सकती है। देखिए, मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे सात साल का जो मैंने अपने एडटेक डोमेन में दिया है, हजारों सेटअप करे हैं, कई क्रिएटर्स के साथ में प्रॉब्लम को डिस्कस किया है, हर एक ब्रांड के पैनल को ठोक बजाकर देखा है, इसीलिए उसी एक्सपीरियंस को काउंट करते हुए मैं ये छह बिगेस्ट मिस्टेक जो मुझे लगती है आपको पैनल खरीदने से पहले या फिर खरीदने के बाद भी होती है और उसे रिजॉल्व कर लेना चाहिए। चलिए स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। सबसे पहला है लाइटिंग। देखिए, आप एक बात को समझिए कि कैमरा कितना भी महंगा हो, पैनल कितना भी अच्छा हो, अगर आपके लाइटिंग सेटअप ठीक नहीं होगा तो बिल्कुल भी आपकी लाइटिंग क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी। आज भी ऐसे स्टूडियो क्रिएटर बोलते हैं इंडिया के हम बेस्ट हैं, सबसे बड़ी टीम है, पर उनकी लाइटिंग मैं आपको बता दूं, हाल ही के दिनों में मैंने क्लाइंट से डिस्कस किया। देखिए, आप ये वीडियो में देख रहे होंगे कि कैसे छत पर लाइटिंग लगा दी है। फोटो देखो, फोटो में कैसे लाइटिंग ट्यूबलाइट्स लगा रखी है। देखो, आपको ट्यूबलाइट्स बिल्कुल भी नहीं लगानी है, कोशिश करिएगा परमानेंट अच्छे सॉल्यूशन पे जाए। ये ट्यूबलाइट आपके वीडियो को और खराब करती है। देखिए, हम जो स्टूडियो बनाते हैं उसमें आपको मैं दिखाता हूं, मैं कुछ इस टाइप की लाइटिंग लगाता हूं जो आप विजुअल्स में देख रहे हो। ये लाइटिंग बहुत ही सोफिस्टिकेटेड वे में प्रॉपरली होती है। इसका केल्विन से लेके हर एक चीज प्रॉपरली हमने सेट करी है। आप लाखों रुपए खर्च करते हो पैनल, कैमरा, कंप्यूटर, इन सब पर, बट गलती कहां पे करते हो? गलती करते हो लाइटिंग में। तो लाइटिंग में कभी गलती मिस्टेक नहीं करिएगा। देखो टीचर्स, हेलोजन बिल्कुल मत लगाइएगा, पोर्ट्रा लाइट, पीली कलर की जो लाइट होती है ना, वो मत लगाइएगा। यूजुअली हम टीचिंग वीडियोस में घंटों घंटों पढ़ाते हैं, वो एकदम से ब्लास्ट कर जाती है, फट जाती है, कारपेट जला सकती है, आपको भी हार्म कर सकती है। तो हमें हेलोजन तो बिल्कुल नहीं लगाना, पोर्ट्रा लाइट तो बिल्कुल भी नहीं लगानी है। दूसरी बात करें सॉफ्ट बॉक्स की, अगर आप सॉफ्ट बॉक्स लगाते हो तो पैनल पे रिफ्लेक्शन आता है, तो पैनल पे जो प्रॉपर्टी है अगेंस्ट लाइट, मतलब पैनल से भी लाइट आती है, तो अगर आपकी लाइटिंग अच्छी नहीं होगी तो सेटअप कभी भी अच्छा नहीं होगा। आज भी 90% टीचर्स को मैं देखता हूं जिनकी लाइटिंग क्वालिटी बहुत खराब है। बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट में बड़े-बड़े स्टूडियो सेटअप लगाने वाले लोग भी लाइटिंग को ठीक से सीरियसली लेते नहीं है। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि शुरुआत भी इस चीज को बिल्कुल इग्नोर मत करिएगा लाइटिंग के लिए। तो ना तो पोर्ट्रा लाइट, ना तो सॉफ्ट बॉक्स, ना तो रिंग लाइट, आपको लाइट लगानी है सोफिस्टिकेटेड वे में। जिस तरीके की मैंने आपको लाइट बताई है, इस तरीके का जुगाड़ वाला सॉल्यूशन भी है, आप हमसे कनेक्ट करिएगा, हम आपको उसमें भी गाइड करेंगे। अब है पैनल पोजीशन। तो बेसिकली क्या होता है कि जब भी पैनल आपकी लोकेशन पे आता है तो आपको कुछ तीन चार चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहला ब्लेंडर देखिएगा कि जब आप खुद स्टूडियो बनाते हैं या आपका कोई स्टूडियो बनाने वाला आपको रिकमेंड करता है, तो यूजुअली जगह ना होने की वजह से हम लोग क्या करते हैं, हम, हम जो एसी है वो पैनल के जस्ट ऊपर लगा लेते हैं। ये गलती बिल्कुल मत करिएगा। जब आप पैनल के ऊपर एसी लगा लेते हैं, अगर आपने एसी सही तरीके से नहीं लगाया, देखिए यूजुअली मैंने कई स्टूडियो में पैनल के ऊपर एसी लगाया है और ये मेक श्योर किया है कि वो एसी की जो पाइप हुई है, आउटलेट गया है, प्रॉपर गया है कि नहीं गया है। तो अगर आउटलेट ठीक नहीं गया, पैनल में पानी गिरेगा, पानी गिरते ही पैनल खराब हो जाएगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे, वारंटी भी क्लेम नहीं होगी। तो याद रखिएगा, पैनल के ऊपर एसी लगाइए मत। या फिर एक और चीज, पैनल के ऊपर नहीं तो डायरेक्टली पैनल के जस्ट बगल में ऐसे ऐसी इस साइड पे एसी मत लगाइए। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे खड़े हैं तो यहाँ पे नहीं, आपने जस्ट इसके पास में एसी लगाया है, बिल्कुल मत लगाइएगा। साइलेंट एसी होगा तो भी मत लगाइएगा। कोशिश करिएगा कि पैनल और आपसे जितना दूर एसी हो सामने वाली वॉल पे एसी लगाइएगा, या फिर अगर साइड में भी लगाना है तो इस साइड दूर पे लगाइएगा एसी। एसी का डिस्टेंस जितना बना के रखेंगे, क्योंकि एसी का भी एक साउंड है जो आपके माइक्रोफोन में आता है, तो कोशिश करिएगा कि अगर एसी डिस्टर्बेंस का कारण ना बने। सेकंड, इसके बाद में आप देखेंगे कि जब हम पैनल की पोजीशन फिट करते हैं, मतलब पैनल किस हाइट पे लगाना है, आप 75 का लीजिए, 86 का लीजिए, जिस भी हाइट का लगाइए, आपको दो चीज समझनी पड़ेगी। पहली चीज, क्या आपने अपनी कोचिंग के लिए पैनल लिया है, और आपने अपनी कोचिंग के लिए पैनल लिया है तो मतलब इसका ये है कि अलग-अलग टीचर्स आएंगे और पढ़ाएंगे। अगर आप इंडिविजुअल टीचर हो तो कोशिश करिएगा अपनी हाइट के अकॉर्डिंग ही पैनल को लगाइए कि आप लिखते टाइम पे कितना ऊपर लिखते हैं, इस तरीके से लगाइएगा। क्योंकि यहां पर मैं ही वीडियो बनाता हूं तो मैंने देखिए ऊपर टॉप नोच कॉर्नर में मैंने अपना हाथ जाता है प्रॉपरली पूरे पैनल को यूटिलाइज कर सकता हूं। बट अगर ये मान के चलिए अगर आप अपनी कोचिंग में लगा रहे हो तो एक स्टैंडर्ड साइज होती है एक पैनल की हाइट, और वो जिसमें 6 फीट का इंसान भी पढ़ाएगा तो प्रॉपरली लिख पाएगा और 5 फीट का इंसान भी पढ़ाएगा तो प्रॉपरली लिख पाएगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। तो पैनल की यहां पर भी पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके साथ साथ एक और चीज, जब भी आप पैनल लगाए, इवन हाइब्रिड सेटअप में पैनल लगाए, तो कोशिश करिएगा कि अपने स्टूडेंट्स की विजिबिलिटी का भी ध्यान रखिएगा। हम हर बार हाइब्रिड सेटअप में इग्नोर कर देते हैं, पिलर जब बीच में आ जाता है तो पीछे वाले स्टूडेंट को दिखेगा नहीं, तो उस केस में आप क्या करेंगे, अपने पैनल से आउटपुट निकाल के, बेसिकली मैं जो सॉल्यूशन करता हूं वहां पर 55 इंच का टीवी लगा देता हूं ताकि प्रॉपरली आउटपुट भी जनरेट हो। आप उत्कर्ष क्लासेस के हर एक क्लास में देखेंगे जहां जहां पिलर आता है वहां वहां पर टीवी लगी जाती है। ये हो गई पैनल पोजीशन की बात। अब बात करते हैं हैंगिंग। कभी भी याद रखिएगा, अगर आपका रूम जो है वो पार्टीशन वाइज बना है, जैसे हमने जिप्सम पार्टीशन करा हो या फिर आपने वुड पार्टीशन करा हो, एल्यूमिनियम पार्टीशन करा हो, तो उस पार्टीशन पे आपका जो पर्सन है पार्टीशन लगाने वाला या टेक्नीशियन जो भी है, कभी भी उस पैनल को हैंग करने मत देना। पैनल सिर्फ और सिर्फ हैंग होगा कंक्रीट की वॉल पर, वो भी जो स्ट्रांग हो, जिसका प्लास्टर अच्छा स्ट्रांग हुआ हो। अदरवाइज आप ये देखिएगा, कोशिश ये करिएगा जैसे ही कोई आपका स्टैंड टंग जाए ना, उस स्टैंड पे खुद लटक के दो लोगों को देख लीजिएगा, क्योंकि पैनल का वेट बहुत ज्यादा होता है। अगर पैनल का वेट इतना ज्यादा है तो आप कभी भी पार्टीशन पे या फिर वीक वॉल पे लगाइएगा मत। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो इसका सॉल्यूशन है कि आप अलग से एक स्टैंड खरीदिए और उस स्टैंड पे लगाइए। कभी भी जबरदस्ती जहां पर नहीं लग सकता और लगाने की जुगाड़ करने की कोशिश बिल्कुल मत करिए।
इवन बहुत से लोग देखते हैं कि ऐसा है इनका रूम और यहाँ पर हल्की सी विंडो है, और तो कोशिश ये करिएगा आप जो आपका पैनल हैंग करो तो उसमें 75% जो पोर्शन होगा स्टैंड का वो आपकी कंक्रीट वॉल पे होगा। एक दो नट अगर आपकी प्लाईवुड पे कस रहे हो तो चलता है, पर पूरे नहीं। जब भी मैं मेरे इंजीनियर को कहीं पर भी किसी भी इंडिया के किसी भी लोकेशन पे भेजता हूँ या फिर आपने किसी और से बाय किया और किसी भी लोकेशन पे आपका वो आता है, तो आप देखिएगा पैनल टांगने के लिए आपको एक स्टैंड मिलता है ना। अब इस स्टैंड के अंदर आपको 10 लोकेशन मिलती है स्क्रू टाइट करने की, ऐसी 10 लोकेशन मिलती है। तो यूजुअली जो इंजीनियर आते हैं वो थोड़ा दिमाग लगा लेते हैं और क्या बोलते हैं कि अभी यहाँ पे एक लगा दिया, यहाँ पे एक लगा दिया, यहाँ पे एक लगा दिया और बीच बीच में एक और दे दिया, बाकी छोड़ दिए। नहीं, आपको क्या करना है, जितने स्क्रू आपके स्टैंड के साथ में आ रहे हैं वो सब की सब आपको लगाने हैं, एक भी नहीं छोड़ना है। उसे बोलिए सारे लगा दो भाई, कोई दिक्कत नहीं, सारे लगाओ। क्योंकि क्या होता है थोड़े से एफर्ट बचाने के चक्कर में वो कम स्क्रू लगा के जाते हैं, पर अगर थोड़ा भी ढीला हुआ आपका पैनल गिर सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये समझना पड़ेगा कि ये छोटी-छोटी चीजें हैं, ये कहीं ना कहीं ब्लंडर बनती जाती है, तो इससे बचिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं और समझते हैं पैनल ब्रांड। हाँ, अगेन मैंने, मैंने एक वीडियो बनाया डेडिकेटेडली कि इंडिया में एक बहुत बड़ा स्कैम हो रहा है, पैनल ब्रांड को लेकर स्कैम हो रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आई बटन पे भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। ये वीडियो ये बताता है कि आपको किस ब्रांड के पैनल लेना चाहिए। तो मैं हमेशा मेरी कंपनी में हम लोग ब्रांडेड पैनल ही रिकमेंड करते हैं, हम कोई भी लोकल व्हाइट लेबल कंपनी नहीं करती। बेसिकली क्या होता है, आज के टाइम पे 100 पैनल लेके कोई भी अपनी कंपनी खोल रहा है, आपको ऐसे पैनल लेना ही नहीं है। क्यों नहीं लेना है, इसके मैं बहुत सारे रीजन इस वीडियो में दे चुका हूं, डिटेल में इस वीडियो को देखेंगे आपको समझ में आएगा। आपने यहां तक इस वीडियो को देखा, एक बार उस वीडियो को भी देखिए, आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपको पैनल ब्रांडेड ही लेना है, व्हाइट लेबलिंग वाले नहीं लेना है। व्हाइट लेबलिंग से मतलब कि एक ओवर स्मार्ट कंपनी है जो क्या करती है, कस्टमर को बोलती है हमारी सर्विस अच्छी, ये अच्छी, वो अच्छी, और खुद ही की कंपनी का पैनल बनाया हुआ है व्हाइट लेबलिंग करके, मतलब किसी और का खरीदा, लोगो लगाया और आपको बेचना शुरू कर दिया। तो ऐसे लोगों से बचना है। ये लोग, इस टाइप के लोग आपको सर्विस के नाम पे, 5 साल वारंटी के नाम पे बेवकूफ बनाएंगे, आपको बिल्कुल भी नहीं बनना है। इसलिए जाना क्या है, सिर्फ और सिर्फ ब्रांडेड पैनल ही लेने हैं। अच्छी कंपनी का पैनल हमेशा आपको अच्छी सर्विस और सारी चीज देगा। अब बात करते हैं पावर बैकअप की। देखिए, इलेक्ट्रॉनिक आइटम में हमेशा से हमको बताया गया है कि भैया आपका पावर बैकअप बहुत अच्छा होना चाहिए। अगेन पावर बैकअप से मेरा मतलब ये नहीं है, देखिए अगर आपका रूम है और रूम में बैक टू बैक आप देखते हो कि लाइट का फ्लक्चुएशन होता है, ट्यूबलाइट भी आपको फ्लक्चुएट करती हुई दिखती है, कई बार आपका फ्रिज फ्लक्चुएट दिखता है, तो इसका मतलब है कि आपके पावर बैकअप में कोई तो इशू है। तो पावर को ठीक करवाइए, इलेक्ट्रिशियन सबसे पहले पावर ठीक कराए, फ्लक्चुएशन को रोके। आपके पैनल के जो सॉकेट आप लगाते हो उसमें अर्थ होना चाहिए, अगर अर्थिंग नहीं है तो पैनल कभी भी खराब हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट होने के पूरे चांसेस है। शॉर्ट सर्किट होना, पानी लगना आपकी गारंटी भी क्लेम नहीं होती है, इसीलिए मैं इस पे फोकस्ड होकर बोल रहा हूं। मैं भी हेल्प नहीं कर पाऊंगा अगर आपके पैनल में पानी मिला, मैं नहीं हेल्प कर पाऊंगा अगर आपके पावर के कारण ये पैनल उड़ा तो।
तो पावर बैकअप होना जरूरी है, पावर सपोर्ट अच्छा होना चाहिए। अब बात करते हैं पावर बैकअप की। तो पावर बैकअप में देखिए बेसिकली इस पैनल के साथ में मैंने डेडिकेटेड एक वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक दे रखी है, जहां पर आपको मैंने बताया है कि अगर आप लाइट जाने के बाद भी इस पैनल को एक से दो घंटे यूज करना चाहते हो, आधे घंटे यूज करना चाहते हो, तो आपको किस टाइप का पावर बैकअप लगाना है। डिटेल्ड वीडियो है, थोड़ा सा टेक्निकल है, आपके लिए रिलेवेंट है तो जरूर जाके देखिएगा। बट हाँ, पावर बैकअप अगर आप पैनल में देते हो तो हमेशा बेनिफिट होगा आपको, कभी आपका पैनल नहीं खराब होगा, पैनल की लाइफ एक्स्ट्रा हो जाएगी। कभी भी पैनल को आप देखिएगा इस स्विच को होल्ड कर कर प्रॉपरली बंद करिएगा, शट डाउन करिएगा, डायरेक्टली पैनल को ऑफ नहीं करना चाहिए। अगर आप डायरेक्ट पैनल को ऑफ करते हैं तो प्रॉब्लम आपके लिए बड़ी हो सकती है। अब बात करते हैं तो पावर बैकअप को आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि पैनल की क्लीनिंग करना। अब आप बोलोगे यार ये कितनी छोटी सी बात है, मतलब आ, मैं क्या बात कर रहा हूँ यार। देखिए मैंने कई पैनल को खराब होते हुए देखा है और कई पैनल को और रिप्लेसमेंट का रीजन देखा है, क्योंकि उसकी ना जो डिस्प्ले है प्रॉपर नहीं है, ब्लर होने लगी है। आप जब भी घड़ी पहनते हो या फिर किस टाइप के कड़े पहनते हो, ब्रेसलेट पहनते हो और उसी से जब ऐसे करके साफ करते हो तो वो टकराता है, स्क्रैचेस लगते हैं। आपका ये पेन थोड़े टाइम बाद बड़ा नुकीला हो जाता है, पेन को बदलना पड़ेगा आपको। तो क्लीनिंग और मिसहैंडलिंग करते हैं ना, इसको मिसहैंडलिंग ही कहेंगे। अगर आप देखिए, मैं जब भी मैं लेफ्टी हूँ, मैं लेफ्ट हैंड से लिखता हूँ तो मैं मिटाता भी लेफ्ट हैंड से हूँ, तो मैंने हाथ में कभी कुछ नहीं पहनता। मैं अपनी डिजिटल मार्केटिंग क्लास में भी कभी कुछ नहीं पहनता, इस हाथ में कुछ नहीं पहनूंगा, क्योंकि मेरे को पता है मैं इसे मिटाते टाइम अगर मैंने हाथ में कुछ ब्रेसलेट पहना, वॉच पहनी, कड़ा पहना और मैं इससे मिटाने लगा तो स्क्रैचेस लगेंगे। जितने ज्यादा स्क्रैच लगेंगे आपका पैनल उतना पुराना दिखना, ब्लर होना स्टार्ट हो जाएगा। सेकंड बात क्लीनिंग करने की। देखो बहुत सारे लोग बोलते हैं कोलिन से क्लीन कर सकते हो, हाँ बिल्कुल कर सकते हो क्योंकि मिरर प्रॉपर्टी है। बट देखिए अमेजॉन पे आपको स्क्रीन क्लीनर मिलता है, वीक में दो बार उससे क्लीन करिए, एक कपड़ा अलग रखिए, क्लीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए पैनल एक ऐसी चीज है जो प्रॉपरली वर्क करती है आपकी क्लियरिटी की वजह से, है ना। अगर इस पे स्क्रैच, वैसे कैमरा स्क्रैच नहीं दिखाता, बट आप देखोगे जब पैनल बंद होता है ना तो बड़ा खराब सा आउटपुट दिखने लगता है। कोशिश करो। और दूसरा हाइब्रिड सेटअप में अगर आप एक पैनल के लिए कवर बनाओ तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अक्सर मैंने मेरी हाइब्रिड क्लासेस में देखा है कि स्टूडेंट आते हैं और खुद भी लिखना शुरू कर देते हैं पैनल पे, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। वो अगेन आपको तो इस बात का ध्यान रखोगे कि हाथ में हमें घड़ी नहीं पहनना है, जिस तरह हमको मिटाना है, बट अपना स्टूडेंट इन बातों का ध्यान नहीं रखेगा। बहुत छोटी छोटी बातें जो मैंने ऑब्जर्व करी वो आपके सामने रखी है, सिर्फ इसलिए कि आप इस बात का ध्यान रखें। पैनल खराब और पुराना तभी होता है। देखिए पैनल में ब्रांडेड कंपनी पंद्रह हजार से दस हजार घंटों का कमिटमेंट देती है। मतलब आप सोच के देखो, कंपनी कहती है कि दस साल तक अगर आप रोज आठ घंटे भी पढ़ाओगे तो ऑन एन एवरेज सात आठ साल तक आपको पैनल बदलने की जरूरत नहीं है। तो सात आठ साल तक जब कंपनी इस बात को मेक श्योर कर रही है, क्यों कर रही है पता है आपको? क्योंकि टीवी टेक्नोलॉजी बनी हुई है, तो ये चलते भी इतने ड्यूरेबल होते हैं पैनल, पर खराब कैसे होंगे? आप देखो क्या गलती करते हैं हम लोग, प्रॉपरली इस पे प्रोटेक्शन नहीं रखते, लाइट का प्रॉपर सपोर्ट नहीं देते। दूसरा एक और बड़ी मिस्टेक मैं आपको बता दूं, कि आप जब पैनल यूज करते हो कोशिश करो, फॉर एग्जांपल एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, ये अभी याद आया पॉइंट मेरे मन में, आ, मैंने हाल ही के दिनों में एक प्रॉब्लम देखी, एक नया पैनल, ब्रांडेड पैनल मैंने एक कस्टमर के पास में भेजा। अब उन्होंने मुझसे डिमांड करी कि हमको प्ले स्टोर चाहिए, मैंने प्ले स्टोर दिया। अब उन भाई साहब ने क्या किया कि उन्होंने बैक टू बैक बहुत सारी एप्लीकेशन उस पैनल में इंस्टॉल कर ली। आप सोच के देखो, आप एक अच्छे से अच्छा, आज मैं अपने कई सालों से मैं एप्पल का मोबाइल यूज करता हूँ, हमेशा कोशिश करता हूँ लेटेस्ट मोबाइल यूज करूँ। मैं लेटेस्ट से लेटेस्ट मोबाइल में अगर सौ एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लूँ, मल्टीपल बैकग्राउंड में एप्लीकेशन चला दूँ, अपनी ब्लूटूथ स्टार्ट कर दूँ, टीथरिंग स्टार्ट कर दूँ, बहुत सारी चीजें कर दूँ, हैवी फाइल डाउनलोड कर लूँ, मेरा मोबाइल हैंग होना शुरू हो जाएगा। फिर मैं क्या एप्पल को ब्लेम कर दूं? ऐसा नहीं होता। तो आपको कोशिश करना है अनवांटेड एप्लीकेशन पैनल में इंस्टॉल नहीं करनी। जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, जो भी आपकी पीडीएफ है, जो भी आपकी पीपीटी है, उन सभी चीजों को आपको अपनी पेन ड्राइव में रखना है, ना कि आपको रखना है इस पैनल के अंदर। कोशिश करो इस पैनल को पूरा खाली रखो, किसी भी ब्रांड का पैनल लो, ये सारी बातों को फॉलो करो। ये मेरा प्रॉमिस है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद भी कोई भी प्रॉब्लम किसी भी ब्रांड में आती है, आप मुझसे कंसल्ट करिए। किसी भी टाइप की दिक्कत है कमेंट करके बताइए। आशा करता हूं ये वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल होगा। Thank you so much for watching.